राजधानी लखनऊ में मौसम में आए बदलाव के चलते सर्दी और बारिश का दौर जारी है। बारिश होने से तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग ने प्रदेश के 16 जिलों में कोल्ड डे का अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा बावन जिलों में घने कोहरे और 18 जिलों में बारिश का पूर्व अनुमान जारी किया है। वहीं कोल्ड डे को देखते हुए लखनऊ नगर निगम ने जगह जगह पर अलाव की व्यवस्था की है। रैन बसेरों में भी गर्म कपड़े, कंबल और आग की व्यवस्था की है। वहीं राजधानी लखनऊ की मेयर सुषमा खर्कवाल ने MKN NEWS से खास बातचीत की है। आइए सुनते हैं उन्होंने इस पूरे मुद्दे को लेकर क्या कुछ कहा है।
राजधानी लखनऊ में बारिश के चलते बड़ी ठंड और बता दें ठंड को देखते हुए नगर निगम ने जो बेघर लोगों के लिए रैन बसेरे बनाए हैं और इन रैन बसेरों में कई सुविधाएँ उपलब्ध कराई हैं। तखत, कंबल और रजाई जैसी कई सुविधाएँ बेघर लोगों के लिए उपलब्ध कराई गई हैं। और बता दें नगर निगम बेघर लोगों के लिए कई कार्य कर रहा है, जैसे रैन बसेरे बना रहा है और भी अन्य कार्य के अलाव जैसी चीज़ें कर रही कराई, कराई जा रही हैं नगर निगम द्वारा। मैं कैमरामैन रोहित के साथ MKN NEWS लखनऊ।
जिन्होंने संगठन को सींचा है, लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता रहे और राम मंदिर के पुरोधा, क्योंकि उस समय इन्होंने कहा चाहे मैं अपना, मैं रिजाइन दे दूँगा, मैं सत्ता छोड़ दूँगा, लेकिन मैं राम भक्तों पे लाठी नहीं चलाऊँगा। आज जो इनका माननीय श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी, श्रद्धेय कल्याण सिंह जी का जो एक सपना पूरा किया है, आज हमारे प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ने किया है, माननीय रक्षा मंत्री जी ने किया है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने किया है। आज उनका सपना पूरा हुआ है। हमारे जो नींव, संगठन की नींव की ईंट थी, जो चाहते थे, आज उनका सपना साकार हुआ है।